पच्चीस हजार रुपए हर महीने सीधे आपके बैंक अकाउंट में खटाखट आएंगे। जी हां, आज की वीडियो में हम एक ऐसी स्कीम के बारे में बात करने वाले हैं, जानेंगे इस वीडियो में क्या है यह स्कीम, इन्वेस्ट कैसे करना है, कितना रिटर्न इस स्कीम में आप सभी को मिलता है शॉर्ट टर्म में, लॉन्ग टर्म में, सब जानेंगे। ऐसा ही कुछ बोलते हैं लोग आपको यूट्यूब वीडियोस पे जब आप इस टाइप की वीडियो देखते हैं। लेकिन दोस्तों इस वीडियो के अंदर मैं इस स्कीम के बारे में पूरा सच आपको बताऊंगा ताकि आप अपना सही डिसीजन ले सके कि क्या आपको इस स्कीम में पैसा लगाना चाहिए कि नहीं लगाना चाहिए। आज की वीडियो में हम TATA Group की एक ऐसी स्कीम की बात करेंगे जो कि हमारे लिए एक जो है रेगुलर मंथली इनकम जनरेट कर सकती है, रेगुलर मंथली इनकम का सोर्स बन सकती है। मतलब यहाँ पर पैसा लगाने के बाद आपको हर महीने TATA Group की तरफ से एक इनकम मिल सकती है। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले मैं आपको ये बता दूं कि ये वीडियो जो है कोई पेड वीडियो नहीं है, ना ही कोई स्पॉन्सर वीडियो है, ना ही मैं आपको इन्वेस्ट करने के लिए कोई लिंक या जो रेफरल कोड है वो दे रहा हूं। ये आपकी अपनी चॉइस है कि आप इस स्कीम के बारे में जानने के बाद यहाँ पर इन्वेस्ट करना चाहते हैं कि नहीं करना चाहते हैं। दोस्तों इस वीडियो में मैं बात कर रहा हूँ टाटा की एक mutual fund scheme के बारे में जिसका नाम है Tata India consumer fund direct growth plan. जी हाँ दोस्तों, टाटा की एक स्कीम है जिसके अंदर काफी अच्छा बेनिफिट मिलता है लॉन्ग टर्म में भी, शॉर्ट टर्म में भी। अब ये तो आपको पता ही है कि भरोसे का दूसरा नाम टाटा है। टाटा के ऊपर आप जो है आंख बंद कर इंडिया के अंदर ट्रस्ट कर सकते हैं। दोस्तों ये एक टाटा की mutual fund scheme है जिसमें कि हमें अगर पैसा हम इन्वेस्ट करते हैं तो हमें यहाँ पर मंथली इनकम जो है रेगुलर बेसिस पे मिल सकती है। म्यूचुअल फंड के बारे में तो आप सभी को पता है कि आप यहाँ पर कैसे इन्वेस्ट कर सकते हैं। कई सारे ऑप्शन आपको यहाँ पर जो है मिलते हैं, यहाँ पर आपको रिटर्न भी अच्छे मिलते हैं क्योंकि यहाँ हमारा पैसा जो है डायरेक्टली स्टॉक्स में लगता है, इन्वेस्ट किया जाता है। इतना ही नहीं, हमारे पैसे को एक फंड मैनेजर जो कि इसमें एक्सपर्ट होता है वो मैनेज करता है, वो डिसाइड करता है कि हमारा पैसा कहाँ लगेगा। तो दोस्तों आइए जानते हैं टाटा की इस स्कीम के बारे में कि इस स्कीम में हमें कितना रिटर्न मिलता है और ये पैसे हमें मिलेंगे किस तरीके से, कब हमें पैसे मिलेंगे। अगर इस स्कीम से हमें पच्चीस हजार रुपये महीना लेने हैं, मंथली इनकम लेनी है, तो हमको कितना पैसा यहाँ पर लगाना होगा, कितना पैसा यहाँ पर इन्वेस्ट करना होगा, वो सब जानते हैं इस वीडियो में। अगर इस टाटा की mutual fund scheme का वन ईयर के रिटर्न की बात करें तो दोस्तों यहाँ पर इसमें आपको जो वन ईयर में रिटर्न मिलते हैं thirty six point three five percent के अराउंड मिलते हैं। तीन साल के रिटर्न की बात करें तो दोस्तों इसके रिटर्न जो है आपको twenty one point six seven percent के आसपास मिलते हैं, जो कि किसी भी बैंक की एफडी या आरडी से बहुत ज़्यादा है। जनरली एफडी के अंदर आपको छः सात परसेंट रिटर्न मिलते हैं। हालांकि इसमें थोड़ा सा रिस्क भी होता है, लेकिन यहाँ पर लॉन्ग टर्म में आपका जो रिटर्न है एफडी या आरडी से ज़्यादा मिलता है क्योंकि ये जो एक mutual fund scheme है। लेकिन अगर यहाँ ज़्यादा रिटर्न और बड़ा कॉर्पस आपको चाहिए तो फिर इतना ही रिस्क आपको उठाना पड़ेगा, क्योंकि अगर आपको रिस्क नहीं चाहिए, सेफ इन्वेस्टमेंट चाहिए, तो फिर एफडी आपके लिए एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है। अगर मैं म्यूचुअल फंड की बात करूं तो इसमें आप जो है तीन तरीके से इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। पहला तरीका है एसआईपी के जरिए, यानी आप जो है सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लान के तहत भी इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। दूसरा तरीका है म्यूचुअल फंड के अंदर इन्वेस्टमेंट करने का लमसम, यानी एक साथ पैसा डाल सकते हैं। तीसरा तरीका है एसडब्ल्यूपी, यानी कि सिस्टमेटिक विड्रॉल प्लान। यहाँ पर दोस्तों आप एक साथ पैसा डालते हैं और फिर आपको सिस्टमेटिक वे में जो है पैसे मिलते रहते हैं। दोस्तों एसआईपी और लमसम के बारे में हम सभी ने बहुत बार सुना है, बहुत सारे लोग इसके बारे में हमेशा बात करते हैं, लेकिन एसडब्ल्यूपी के बारे में बहुत कम लोग जानते हैं और बहुत कम लोग इसके बारे में बात करते हैं। दोस्तों SWP basically annual deposit plan होता है। अब ये किस तरह काम करता है, इसमें हम जो भी अमाउंट मंथली चाहते हैं उसको हमें जो है पहले ही फिक्स करना होता है, उसमें पैसे जमा कर सकते हैं। फिर हमें जो भी अमाउंट हमने डिसाइड किया है कि मंथली हमें इतना अमाउंट पे आउट है चाहिए, एक इनकम चाहिए, उसके अकॉर्डिंग जो भी हम अमाउंट वहां पर इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं वो डाल देते हैं। उसके बाद हर महीने मंथली हमारे अकाउंट में वो अमाउंट आता रहता है। अगर मैं इस स्कीम के बारे में बात करूं जो कि Tata India consumer fund direct growth plan है, फिलहाल इस म्यूचुअल फंड का जो एनएवी है यानी जो नेट असेस्ड वैल्यू है वो 45 टू 46 के आसपास चल रहा है। एनएवी इस ग्रोथ प्लान की यूनिट की वैल्यू होती है, जिसके अकॉर्डिंग आपको जो है आपको जो बायर है, इन्वेस्टर है, उसको जो है यूनिट अलॉट होती है। एक तरीके से इसको आप जो यूनिट का प्राइस भी बोल सकते हैं। इसके बाद दोस्तों आपको म्यूचुअल फंड में ये भी जानना जरूरी होता है कि जिस टाटा की स्कीम में आप यहाँ पर पैसा लगाना चाहते हैं इसका फंड साइज क्या, तो इसका फंड साइज है 1950 करोड़ के आसपास। और दोस्तों इस स्कीम में आप जो है मिनिमम सौ रुपए की एसआईपी से भी जो है स्टार्टिंग कर सकते हैं। इस स्कीम में जमा किया गया पैसा फंड मैनेजर जो है अलग अलग स्टॉक्स में लगाता है और इस जो स्कीम है स्पेशली इसके अंदर जो टाटा की कंपनीज है उसके अंदर पैसा लगाया जाता है। जैसे कि जो इनके स्टॉक्स हैं ITC Ltd है, टाइटन कंपनीज हैं, टाटा कंज्यूमर प्रोडक्ट है, जोमेटो है, या फिर जो एक मारुति सुजुकी इंडिया कंपनी है उसके अंदर पैसा लगाया जाता है। ऐसे अलग अलग 20-25 कंपनी होती है जिनके अंदर जो है पैसा लगाया जाता है, अलग अलग जो सेगमेंट की कंपनियां होती हैं। क्योंकि हम सब जानते हैं कि लॉन्ग टर्म में ऐसी कंपनीज में आपको अच्छे रिटर्न जरूर मिलेंगे, क्योंकि ये कंपनी लॉन्ग टर्म में जो है अच्छा परफॉर्म करती हैं। अब ये तो आप सभी जानते हैं कि म्यूचुअल फंड में कुछ एक्सपेंस रेशो भी देना पड़ता है, तो इस प्लान में, इस स्कीम में जो एक्सपेंस रेशो है दोस्तों वो है 0.79%। फिलहाल ये कम चल रहा है, काफी अच्छा है, जो कि आपको कम रेट पे फिलहाल दिख रहा है। एक्सपेंस रेशो बेसिकली जो एक्सपर्ट फंड मैनेज करते हैं, जो मैनेजर होते हैं उनकी एक फीस होती है। मान लीजिए यहाँ पर जो भी आप पैसा लगाएंगे उसमें से ये जो एक्सपेंस रेशो, जिस भी टाइम आप पैसा लगा रहे हैं उस टाइम जो भी एक्सपेंस रेशो चल रहा होगा वो जो डिडक्ट करके बाकी पैसा आपका उस फंड में, उस म्यूचुअल फंड में जो है इन्वेस्ट कर दिया जाएगा। प्लान का जो दोस्तों फिलहाल एग्जिट लोड है वो यहाँ पर है 0.25%। अब इसका मतलब क्या है, एग्जिट लोड क्या होता है, इसके बारे में भी जान लेते हैं। अगर आपने यहाँ पर पैसे लगा दिए और आप जो है 30 दिन के अंदर पैसा निकालते हैं, विड्रॉ करते हैं, निकालना चाहते हैं, आपको स्कीम पसंद नहीं आती है, आपको पैसे की रिक्वायरमेंट होती है, तो उस केस में आपको यहाँ पर 0.25% का डिडक्शन देना होगा, बाकी पैसा आपको वापस मिल जाएगा। दोस्तों वीडियो के इस पार्ट में हम जानते हैं कि अगर आपको मंथली पच्चीस हजार रुपए की इनकम जनरेट करनी हो इस स्कीम में तो कितने पैसे आपको यहाँ पर लगाने पड़ेंगे और उस स्कीम में पैसे लगाने के बाद आपको मंथली पच्चीस हजार मिलने के बाद लास्ट में कितना कॉर्पस मिलने वाला है। इसको कैलकुलेट करने के लिए दोस्तों हमें जो है यहाँ पर यूज करना होगा S W P calculator. Screen पे आप उसको अभी देख सकते हैं। यहाँ पर सबसे पहले आपसे ये पूछा जाएगा कि आप कितना अमाउंट यहाँ पर जो है डालना चाहते, इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो। तो मैं यहाँ पर मान लेता हूँ कि मैंने 10 लाख रुपए यहाँ पर इन्वेस्ट करने हैं। इस स्कीम में टोटल इन्वेस्टमेंट मेरी रहने वाली है 10 लाख रुपए की, क्योंकि मुझे मंथली यहाँ पर पच्चीस हजार रुपये पर मंथ की इनकम चाहिए इस स्कीम से। यहाँ पर दोस्तों हमने वीडियो की शुरुआत में देखा था कि 3 साल के रिटर्न इस स्कीम में 21.67% मिले हैं, उसी को यहाँ पर एंटर कर देते हैं। उसके बाद टाइम पीरियड डालते हैं 3 साल, क्योंकि मैंने आपको जैसे बताया कि मुझे 3 साल तक इस स्कीम में रिटर्न चाहिए, मंथली इनकम चाहिए। तो यहाँ जब हम कैलकुलेट पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि टोटल जो अमाउंट हमने यहाँ पर इन्वेस्ट की थी वो 10 लाख रुपए की थी। टोटल अमाउंट विड्रॉल हमने जो 3 साल किया वो है 9 लाख रुपए का, और जब फाइनल अमाउंट हमें मिलेगा 3 साल बाद वो मिलने वाला है पाँच लाख छियासी हजार छह सौ सतासी रुपए। इसका मतलब यह है कि हर महीने 25,000 लेने के बाद भी हमें 3 साल बाद इस स्कीम में पाँच लाख छियासी हजार छह सौ सताईस रुपए मिलेंगे। दोस्तों इसी तरीके से आप अपनी कैलकुलेशन जो है कर सकते हैं। अमाउंट आपका अलग हो सकता है, ड्यूरेशन अलग हो सकता है, उस तरीके से आप इसको जो है कैलकुलेट कर सकते हैं। दोस्तों बेसिकली ये स्कीम एफडी से अच्छे रिटर्न देती है, क्योंकि अगर आप 10 लाख रुपए 3 साल की एफडी में इन्वेस्ट करते हैं, और ये तो आपको पता ही होगा कि आज की डेट में फिक्स डिपॉजिट के अंदर बैंक्स के अंदर आपको 6 से 7% के आसपास ही रिटर्न मिलते हो, तो वहां पर आपको 3 साल बाद 10 लाख रुपए लगाने के बाद बारह लाख तेरह हजार चार सौ आठ रुपए मिलेंगे अगर आप इंटरेस्ट रेट जो है यहाँ पर कैलकुलेट करते हैं 6.5% के हिसाब से। वहीं दोस्तों टाटा की स्कीम में आपको जो है 15 लाख के अराउंड टोटल अमाउंट मिलती है, विड्रॉल अमाउंट को मिलाकर जो फाइनल वैल्यू है उसको मिलाकर। हाँ, इस स्कीम में ये तो है कि रिटर्न जो है मार्केट कैसा परफॉर्म करेगा उसके ऊपर डिपेंड रहता है। म्यूचुअल फंड है तो, तो थोड़ा रिस्क भी रहता है, लेकिन यहाँ पर हमने देखा कि लॉन्ग टर्म में इस स्कीम में आपको रिटर्न जो है एफडी से ज़्यादा ही मिलते हैं। और जो रेस और डाटा मैंने आपको इस वीडियो में बताया दोस्तों, टाइम टू टाइम चेंज होता रहता है। हो सकता है जब आप ये वीडियो देख रहे हो या इन्वेस्ट कर रहे हो तो ये जो है चेंज हो चुका हो। तो दोस्तों ये स्कीम बेसिकली उन लोगों के लिए है जो एफडी से ज़्यादा रिटर्न चाहते हैं और जिनको स्टॉक मार्केट की, शेयर मार्केट की नॉलेज नहीं है, एक्सपीरियंस नहीं है, स्टॉक्स के झंझट में नहीं पड़ना चाहते हैं। दोस्तों ये जो है एक बहुत बढ़िया स्कीम है, इसलिए अगर हमें रेगुलर इनकम ऑफ सोर्स चाहिए, साथ में हम ज़्यादा रिस्क नहीं लेना चाहते, कॉर्पस अमाउंट जो है बनाना चाहते हैं, तो टाटा की ये जो स्कीम है Tata India consumer fund direct growth plan एक अच्छी ऑप्शन जो है साबित हो सकती है। दोस्तों आप इस स्कीम के अंदर किसी भी म्यूचुअल फंड ऐप के जरिए जो है इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। इस स्कीम में इन्वेस्टमेंट करने के लिए आपको कोई भी डीमेट अकाउंट नहीं चाहिए। दोस्तों इस स्कीम में पैसा लगाने से पहले अपना रिसर्च अच्छे से जरूर करें, जरूरत पड़े तो किसी फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह भी जरूर ले लें। तो दोस्तों आपको टाटा की ये स्कीम कैसी लगी इसके बारे में कमेंट सेक्शन में जरूर बताना, और अगर कोई सवाल है या अपना एक्सपीरियंस आप जो है शेयर करना चाहते हैं, दूसरे लोगों की हेल्प करना चाहते हैं, तो कमेंट करके जरूर शेयर करना, जिससे कि बाकी लोगों की ये हेल्प हो पाएगी कि क्या उनको इस स्कीम में पैसे लगाने चाहिए कि नहीं लगाना चाहिए। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कर देना, दोस्तों के साथ व्हाट्सएप ग्रुप में भी जरूर शेयर कर देना। ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर देना। जी हाँ दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर देना। दोस्तों अगर आप जो है आज की डेट में स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की टॉप सेवन स्कीम के बारे में जानना चाहते हैं तो ये वाली वीडियो जरूर देख लेना। इसमें एक ऐसी स्कीम है जिसके अंदर आपको ईयरली नब्बे परसेंट से ज़्यादा रिटर्न मिलते हैं। फिलहाल के लिए दोस्तों इतना ही, फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। जब तक जय हिंद, जय भारत।